हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर 29 करेंगे, जो कि क्लास एट्थ की है और विषय है विज्ञान। ये worksheet 29 जनवरी 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की worksheet. worksheet शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet, जंतुओं में जनन। हम सभी जानते हैं कि हम और हमारे भाई बहनों के कुछ लक्षण अपने माताजी से और कुछ लक्षण अपने पिताजी से मिलते हैं। ऐसा क्यों होता है, इसको जानने के लिए हम निषेचन प्रक्रिया को समझते हैं। निषेचन, नर युग्मक और मादा युग्मक के संलयन की क्रिया को निषेचन कहते हैं। बेटा पिछली worksheet में हमने नर जनन तंत्र और मादा जनन तंत्र को अच्छे से समझा था और हमने देखा था कि नर जनन तंत्र में हमने देखा कि वृषण में क्या होते हैं, शुक्राणु बनते हैं और मादा जनन तंत्र में अंडाणु बनते हैं। हमने ये देखा, इस, इनको हम अच्छे से समझ चुके हैं कि ओवरी में क्या बने थे, अंडाणु बने थे। तो अब देखो, शुक्राणु और अंडाणु के संलयन की क्रिया को निषेचन कहा जाता है। नर युग्मक और मादा युग्मक के संलयन की क्रिया को निषेचन कहते हैं। निषेचन दो प्रकार का होता है, आंतरिक निषेचन और बाह्य निषेचन। देखो यहाँ पे निषेचन की क्रिया को समझाया गया है। मादा युग्मक है ये अंडाणु जिसे कहा जाता है और ये है नर युग्मक या शुक्राणु। इन दोनों के संलयन को, मिक्स को हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं निषेचन। तो बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा ये डेफिनेशन, इसे अच्छे से लर्न कर लीजिएगा, ठीक है। और इसके अंदर आप ये डायग्राम भी बना दीजिएगा। नेक्स्ट देखिए क्या कहा गया है, निषेचन दो प्रकार का होता है, आंतरिक निषेचन और बाह्य निषेचन। आंतरिक निषेचन वह निषेचन जिसमें नर युग्मक व मादा युग्मक का संलयन मादा शरीर के अंदर होता है, उसे आंतरिक निषेचन कहते हैं। उदाहरण मनुष्य, गाय, बिल्ली, कुत्ता, मुर्गा इत्यादि। देखो क्या कहा गया है, आंतरिक निषेचन कि निषेचन की वह प्रक्रिया जिसमें नर युग्मक, हमने अभी देखा कि नर युग्मक और मादा युग्मक के संलयन को क्या कहा जाता है, निषेचन कहा जाता है। जिसमें नर युग्मक और मादा युग्मक का संलयन मादा शरीर के अंदर होता है उसे हम क्या कहते हैं, आंतरिक निषेचन कहते हैं। जैसे कि मनुष्य, गाय, बिल्ली, कुत्ता, मुर्गा इत्यादि में, ठीक है। अब है बाह्य निषेचन, वह निषेचन जिसमें नर युग्मक और मादा युग्मक का संलयन मादा शरीर के बाहर होता है उसे हम बाह्य निषेचन कहते हैं, जैसे कि मेंढक, मछली, टोड इत्यादि। तो जब निषेचन की जो प्रक्रिया है मादा शरीर के अंदर होती है तो उसे हम आंतरिक निषेचन कहते हैं, और निषेचन प्रक्रिया जब मादा शरीर से बाहर होती है तो उसे हम बाह्य निषेचन कहते हैं। एग्जाम्पल जरूर याद कीजिएगा, मेंढक, मछली और टोड। अब देखते हैं बेटा बाह्य निषेचन। देखो इस प्रक्रम में जब नर और मादा एक साथ पानी में आते हैं तो मादा सैकड़ों अंडे दे देती है। तो देखो क्या कहा जाता है, बाह्य निषेचन में समझाया गया बेटा इसको। बाह्य निषेचन में क्या है, देखो इस प्रक्रम में जब नर व मादा एक साथ पानी में आते हैं तो क्या कहते हैं कि मादा जो है वो सैकड़ों अंडे पानी में दे देती है, जो कि एक जेली की परत, जेली की परत से एक साथ सुरक्षित रहते हैं। जैसे कि अंडे दिए तो वो एक जेली की परत से क्या रहते हैं, सुरक्षित रहते हैं। जैसे ही मादा अंडे देती है उसी समय नर उन पर शुक्राणु छोड़ देता है। जैसे ही मादा ने क्या किया, अंडे दिए, तो नर क्या करता है, शुक्राणु छोड़ देता है। जैसे कि यहाँ पे एक थैली में क्या है, अंडाणु है, ठीक है। इस तरह से खूब सारी एक थैली रखी हुई है, उसके अंदर खूब सारे अंडाणु हैं। अब यहाँ पे क्या होगा, जो मादा सॉरी जो नर है वो क्या कर देगा, शुक्राणु को रिलीज कर देगा।
तो प्रत्येक शुक्राणु अपनी पुच्छ से मदद करते हुए इधर उधर तैरते हैं। अब देखो हमने शुक्राणु की स्ट्रक्चर पढ़ी थी कि इस तरह से शुक्राणु की स्ट्रक्चर होती है। तो शुक्राणु जो है अपनी पुच्छ के द्वारा तैरता हुआ इन अंडाणुओं के पास पहुँच जाता है। जैसे ही शुक्राणु और अंडाणु के संपर्क में आते हैं, जिसके फलस्वरूप निषेचन होता है। जैसे ही शुक्राणु और अंडाणु क्या होंगे, एक दूसरे के संपर्क में आएंगे तो निषेचन की प्रक्रिया हो जाती है। यह निषेचन जल में होता है, मादा शरीर के बाहर तो यह सामान्य जलीय जंतुओं में होता है। तो बाह्य निषेचन सामान्यतः जलीय जंतुओं में होता है। तो देखो एक बार फिर समझते हैं क्या कहा गया है कि बाह्य निषेचन में क्या होता है, नर और मादा युग्मक दोनों पानी में आते हैं, जैसे कि जलीय जीवों में मोस्टली होता है तो पानी में ही होगा। तो अब क्या कहेंगे, अंडाणु जो है, जो मादा है वो क्या करेगी, अपने अंडाणुओं को क्या करेगी, वाटर में रिलीज कर देगी और उसी समय क्या होगा, जो मेल है वो क्या करेगा, अपने शुक्राणु को रिलीज कर देगा। अब जब अंडाणु और शुक्राणु दोनों क्या होंगे, एक दूसरे के संपर्क में आएंगे, तब क्या हो जाता है, निषेचन होता है। ठीक है स्टूडेंट, और ऐसा अधिकतर जलीय जंतुओं में होता है। अब हम देखते हैं, क्या आपने परखनली शिशु के बारे में कभी सुना है? देखो टेस्ट ट्यूब बेबीज कभी सुना आपने उसके बारे में? कुछ स्त्रियों में अंडवाहिनियां अवरुद्ध होती हैं। हमने देखो स्ट्रक्चर देखी थी, यहाँ पे क्या थी, ओवरी थी, ठीक है। और इस तरह यहाँ पे हमने देखा था कि ये क्या है, ये देखो इस तरह का डायग्राम आपने पिछली वर्कशीट में बनाया होगा ना। तो ये क्या था, ओवरी अंडाशय कहा था, इसे हमने अंडवाहिनी कहा था और इसे गर्भाशय कहा था। तो कुछ स्त्रियों में अंडवाहिनियां अवरुद्ध होती है, ऐसी स्त्रियां शिशु उत्पन्न करने में असमर्थ हो जाती है। हमने देखा था कि अंडाणु है, अंडाणु से अंडा जो सॉरी ये अंडाशय है, अंडाशय से अंडाणु रिलीज होकर कहाँ आ रहा था, अंडवाहिनी में आ रहा था, और यहीं पे क्या होता है, फर्टिलाइजेशन, यहीं पे निषेचन होता है। तो अब क्या है, कुछ स्त्रियों में अंडवाहिनियां जो हैं वो क्या हो जाती हैं, अवरुद्ध हो जाती हैं, ब्लॉक हो जाती है किसी भी रीज़न से, तो उसमें वो वैसी स्त्रियां शिशु उत्पन्न करने में असमर्थ होती है, क्योंकि निषेचन के लिए शुक्राणु मार्ग अवरुद्ध होने के कारण अंडाणु तक नहीं पहुंच पाता कि अगर यहीं ब्लॉकेज हो गया तो क्या होगा, यहाँ से अंडाणु तो रिलीज हो जाएगा लेकिन शुक्राणु यहाँ तक नहीं पहुंच पाएगा, जिससे कि क्या हुआ है, यह जो रास्ता है वो रुक गया है। ऐसी स्थिति में डॉक्टर या चिकित्सक अंडाणु या शुक्राणु को एकत्र करके उचित माध्यम में कुछ घंटों के लिए एक साथ रखते हैं, जिससे IVF अथवा इन विट्रो निषेचन या शरीर के बाहर कृत्रिम निषेचन हो सके। यहाँ पे समझो, देखो क्या कहा जाता है, यहाँ से मादा से अंडाणु लिया जाता है और मेल से क्या लिया जाता है, शुक्राणु लिया जाता है, और बाहर लैब्स में क्या किया जाता है, इन दोनों का फर्टिलाइजेशन करवाया जाता है, तो इस निषेचन करवाया जाता है, तो इसे क्या कहते हैं, IVF, in vitro निषेचन या इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। अगर निषेचन हो जाता है तो युग्मनज को लगभग एक सप्ताह तक विकसित किया जाता है। अब जब फर्टिलाइजेशन हो गया, लैब में किया जा रहा है, देखो जो मादा है उससे क्या लिया गया, अंडाणु लिया गया, और जो मेल है उससे स्पर्म लिया गया, शुक्राणु लिया गया, लैब में ले लिया गया, उसके बाद उनको फर्टिलाइज करवाया गया, और उसके बाद एक सप्ताह तक जो युग्मनज बन गया, हमने देखा था ना कि जब निषेचन हो जाता है तो उसके बाद युग्मनज बनता है। देखिए ये हम लिख के देखते हैं मादा, यहाँ पे लिखते हैं अंडाणु, ठीक है, यहाँ लिखते हैं अंडाणु, ठीक है, उसके बाद क्या हुआ, शुक्राणु, इन दोनों को मैच कराया गया, कहाँ पे, लैब में कराया गया। ये कौन सी प्रक्रिया है, निषेचन की प्रक्रिया है। और उसके बाद क्या बनता है, युग्मनज। ठीक है, ये पिछली वर्कशीट में हम समझ चुके हैं। ठीक है, अब जब युग्मनज बना तो उसे एक सप्ताह तक क्या किया जाता है, विकसित किया जाता है, जिसके पश्चात उसे मादा के गर्भाशय में स्थापित कर दिया जाता है। उसके बाद क्या किया जाता है, उसे मादा के जो गर्भाशय में स्थापित कर दिया जाता है, क्योंकि फाइनली अंडाणु और जब शुक्राणु का मिलन, जो हम कहेंगे अंडाणु और शुक्राणु का जब संलयन होता है, फर्टिलाइजेशन होता है, फर्टिलाइजेशन के बाद में जो भ्रूण जो है वो बनेगा, वो कहाँ बनेगा, गर्भाशय में ही बनता है बेटा। तो उसे कहाँ स्थापित कर दिया गया, गर्भाशय में स्थापित कर दिया गया। मादा के गर्भाशय में पूर्ण विकास होता है, मादा के गर्भाशय में उसका पूर्ण विकास होता है तथा शिशु का जन्म सामान्य शिशु की तरह ही होता है। इस तकनीक द्वारा जन्मे शिशु को परखनली शिशु कहते हैं। तो ऐसे शिशु को जो हम क्या कहते हैं, टेस्ट ट्यूब बेबीज। यह एक मिथ्या है कि शिशु का विकास परखनली में नहीं होता है। तो ये मतलब ऐसे इसको टेस्ट ट्यूब बेबी क्यों कहते हैं, क्योंकि फर्टिलाइजेशन लैब में हुआ है, इसीलिए इसको ऐसा कहा जाता है। अब हम करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। देखो क्या क्वेश्चन आंसर है बेटा, फर्स्ट क्वेश्चन, निषेचन किसे कहते हैं, यह प्रक्रिया मादा जनन तंत्र के किस भाग में होती है। तो फर्स्ट देखो यहाँ पे निषेचन की आपको बहुत अच्छे से डेफिनेशन दी गई है। नर युग्मक और मादा युग्मक के संलयन की क्रिया को निषेचन कहते हैं। निषे तो ये हो जाएगा फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर बेटा, ये हो जाएगा फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर। अब इसका सेकंड पार्ट देखो क्या पूछा गया है उन्होंने कि यह प्रक्रिया मादा जनन तंत्र के किस भाग में होती है। तो यह प्रक्रिया मादा जनन तंत्र के अंडवाहिनी में, कहाँ लिखेंगे अब आप, अंडवाहिनी में होती है। ठीक है, आप ये ऐसे लिख देंगे। ठीक है, ये हो जाएगा इसका सेकंड का आंसर। नेक्स्ट देखिए, आंतरिक निषेचन और बाह्य निषेचन में दो अंतर बताइए। तो देखो यहाँ पे लिखा गया, हम इसी में से देखेंगे। देखो देखो यहाँ पे आंसर नंबर ये हो जाएगा टू का आंसर। वह निषेचन प्रक्रिया जिसमें नर व मादा युग्मक का संलयन मादा शरीर के अंदर होता है उसे आंतरिक निषेचन कहते हैं। इसके एग्जाम्पल लिख दीजिएगा। वह निषेचन जिसमें नर युग्मक और मादा युग्मक का संलयन शरीर के बाहर होता है इसे बाह्य निषेचन कहते हैं। इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे। तो ये है आंसर नंबर टू। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। देखिए क्या है, शुक्राणु और अंडाणु का संलयन क्या कहलाता है, हम बहुत अच्छे से पढ़ चुके हैं, निषेचन। क्या कहलाता है, निषेचन। नेक्स्ट देखिए, गाय व मनुष्य में आंतरिक निषेचन होता है। किस तरह का निषेचन होता है, आंतरिक निषेचन। ठीक है, ये हो जाएगा गाय व मनुष्य में आंतरिक निषेचन होता है। बाह्य निषेचन जलीय जंतुओं में, थर्ड में क्या हो जाएगा, जलीय जंतुओं में होता है। ठीक है, फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों हमारे रिक्त स्थान हो गए हैं। अब क्वेश्चन नंबर फोर, आईवीएफ का पूरा नाम बताइए। तो देखो यहाँ पे दिया गया है आईवीएफ का पूरा नाम, आइए करते हैं हम। देखो ये रहा इन विट्रो निषेचन, पूरा नाम बताना है इन विट्रो निषेचन। तो ये हो जाएगा आंसर नंबर फोर। तो बच्चे आज की जो वर्कशीट है वो कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.